All right guys, तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से simplest तरीके से हम लोग फाइल को read कर सकते हैं, मैंने आप लोगों को read line function के बारे में बताया था, read line function क्या करता है, आपको मदद करता है एक file को read करने के लिए, अगर यही आप करना चाहते हैं, यही आपका मकस है कि आप लोग file को read कर पाएं, तो आप लोग read file का इस्तेमाल कर सकते है, read file function क्या करेगा, आपको file read करके देगा, लेकिन यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि PHP में files किस तरह read करी जाती है, क्या तरीका होता है, एक file को read करने का, अगर हम उसको read करना चाहते हैं, reading के लिए सिर्फ हम उसका content है, उसको read करके use करना चाहते हैं, कभी-कभी हम लोग file को write भी करना चाहते हैं, जैसे कि file.html, अगर मैं उसके end में कुछ जोड़ना चाहता हूँ, या उसके बीच में कुछ जोड़ना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, उसको read करूँगा, और read करने के बाद उसके end में जोड़ना चाहता हूँ, वो add करके, उसमें write कर दूँगा, तो ये सारी की सारी चीज़े कैसे की जाती है, चलो बनाते है, 35-files.php, तो यहाँ पर क्या करेंगे, 35-files.php बनाएंगे, और अपने काम को जो है, वो चालू करेंगे, मैं आपर कर चाहता हूँ कि अगर हम लोग files को open करना चाहते हैं, तो सिर्फ read करने के लिए तो हमने read file उसकिया था, लेकिन क्या वो better तरीका है, जिससे कि हम एक file को read करके, एक file pointer को return कर सकते हैं, अब अब आप लोग होगे, file pointer क्या चीज़ आ गई, file pointer क्या है, तो चलो एक काम करते हैं आ यहां पर मैं लिखूंगा dollar fptr is equal to, यानि कि file pointer is equal to fopen और उसके बाद मैं आपर myfile.txt से चालो करूंगा, myfile.txt तो यहां पर इसका जो पहला argument होता है, वो होता है file का नाम, जो भी file का नाम है, उसको आपको पहले लिख देना है, fopen के अंदर, और जो दूसरी बात होगी, यानि कि दूसरा argument होगा, जो कि आप comma लगाने के बाद लिखोगे, वो mode होगा, अभी के लिए, just इस moment के लिए, मानलो की mode सिर्फ r होता है, जब हम read करना चाते हैं, मैं आपको और modes के बारे में भी बताओंगा, जहां पर w हम use करेंगे, write करने के लिए, a हम लोग use करेंगे, append करने के लिए, लेकिन बस अभी के लिए, मानलो इसको r रखते हैं, अगर file को read करना है, तो बस यह समझ लो, r इसको रख देना है, ठीक है, r इसको रख दिया, लेकिन अगर मैं अभी इस program को run करूं, मैंने अपना zam भी चालू नहीं किया है, तो यार ज़रा सा एक काम करता आपने zam चालू कर लेता हूं, मैं, zam चालू करके सिर्फ apache server चालू करना है मुझे, और ये index of cwh php, और ये php की playlist भी मुझे खोलनी पड़ती है, आपको बताने के लिए, ये video मेरी php की playlist का part है, kindly, php की playlist को ज़रूर access कर लेना आप लोग, ठीक है, चलो यह बात हो गई, अब क्या करूँगा, लिखूँगा यहाँ पर echo, अगर मैं आप पर dollar fptr कर देता हूं, और इसको अभी यहाँ पर reload करता हूं, तो यह कह रहा है कि, okay मैंने गरबर करती है, fptr मुझे लिखना पड़ेगा, इसको मैं सभी से लिख कर reload करता हूं, और आप लोग यहाँ पर देको, यहाँ पर अगर आपको content को read करना है, तो file pointer बनाने के बाद, आप लोगों को उसके बाद read करना पड़ेगा, अभी तो सिर्फ मैंने point कराया है file को, मैंने file pointer बना है, अगर php manual मैं आप लोगों को लेकर चलूं, लोगों को php manual बहुत boring लगती है, लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ, जितने भी blogs आप लोग पढ़ते हो, जितने भी videos आप लोग देखते हो, including this one, वो at the end of the day यहीं से आ रहे होते है, source यहीं है, जिस तरह energy का जो मुख्य source होता है, वो सूरज होता है, sun होता है, ultimate source ही तेरा, कुछ भी जानकारी आपको php के मिल रह मैं आप लोगों को बताया, return क्या करता है, देखो इसने modes लिखे हो, इस पर आते हैं अभी थोड़ी दिर में, लेकिन return क्या करता ही है, अगर मैं इसकी return value की बात करूँ, तो यह कह रहा है, returns a file pointer resource on success, or false on failure, और false on failure, यानि कि अगर यह नहीं कर पाया, यानि कि अगर मैं कुछ ऐसे लिख दूँ, file का नाम गलत करके, और इसके बाद इसको reload करूँ, तो यह कह रहा है, fail to open stream, अब अगर मैं यापर इसको echo करूँ, जो कि मैंने पहले लिखा हुआ था, dollar fptr, और इसको reload करूँ, इसको मैं reload करूँ, मैंने dollar fptr किया, मुझे wire dump यूज करना पड़ेगा, sorry, यहाँ नि, wire dump मैं use करूँगा यहाँ पर, और wire dump यूज करूँगा जैसे ही मैं, तो आप लोग देखो, यह boolean value false return कर रहा है, यानि कि मैं check कर सकता हूँ यहाँ पर, कि अगर मेरा fptr false है, if, इसको मैं reference के लिए रखता हूँ, यहाँ पर, ता कि आप लोग को जब मैं code है, if fptr, मैं को लिखूँगा, मैं लिखूँगा, देखो भाई, यह ऐसा है, कि मैं die कर देता हूँ, उसको die, unable to open this file, please enter a valid file name, ठीक है, और sammy goolean तो आप लोग गलती से भी लगाना, भूलोगे नहीं मुझे मालूम है, तो यहाँ पर देखो, मैंने इसको reload किया, और यहाँ आपर इसने मुझे एक warning दी, मैंने आपर लिखा, कि if not off करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि, you know what, यह जब not a false true होगा, तब इसके अंदर गुसेगा, यानि कि, अगर, अगर यहाँ पर यहाँ पर यह फाई उपन नहीं कर पा रहा है, तब यह message आएगा, तो देखो, आप मैं आ रही है, क्योंकि मैं development environment में हूँ, यह मेरा development environment है, हम लोग production environment में भी जाएंगे, जब हम deployment में आएंगे, तब बताओंगा आप लोगों को, लेकिन, अभी हम development environment में है, और हमारे लिए warning रहना बहुत ज़रूर ही है, एक बार हम अपने code को final कर देते हैं, तब हम production environment में चले ज चाहिए, obvious सी बात है, मैं चाहूँगा मीनिकी मेरे users warning को देखें, लेकिन अगर मैं develop कर रहा हूँ, तो मैं एक एक चीज की जानकारी रखना चाहूँगा, तो वही जानकारी PHP मुझे दे रहा है कि आपने जो file लिखी है, कई miss spell तो नहीं कर दिया आपने, तो इस तरह से हमार रही फायदा होता है, correct करने के बाद file का नाम देखो, यह warning जा चुकी है, और यह भी अपने होगा print, लेकिन इस file के content को निकाला कैसे जाए, यह आपको बताता हूँ, तो मैं एक dollar content नाम से variable बना रहा हूँ, dollar content is equal to लिखा, और मैं आपर fread function का इस्तिमाल करूँगा, fread function क्या करता है, पहला क्या लेता है, argument, जो file pointer है मेरा, तो मैं इसको fptr दे दूँगा, इसके बाद यह length लेता है, और length मुझे क्या मालूम यार इस file की क्या है, तो अगर मैं 5 डाल दूँ, देखो मैं 5 डाल के आप लोगों को दिखाता हूँ, इसको echo भी करता हूँ, ठीक है, dollar content, त अब आप लोग कहें, कि this तो 4 characters है, आपने तो यहां पर 5 डिये है, तो यहां पर मैं आपको file दिखाता हूँ, दिसके बाद एक space b है, वो भी print हो रहा है, तो cool 5 characters हा रहे, अगर मैं अपनी file में आकर इसको 3 कर दूँ, तो आप लोगों को thai दिखेगा, तो कैसे बता चले कि file में कितने characters हैं, तो उसके लिए भी PHP में एक function होता है, अब आप लोगों कितने functions होते हैं, यह सारे functions आपको मालूम होने चाहिए, और यहां पर इस function का नाम है file size, file size क्या करेगा आपको, file का size बता देगा, तो file size myfile.txt मैंने लिखा, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब यह हुआ, अगर इसमें 10 characters हैं, तो यहां पर मैंने 10 लिख दिया, और मुझे पूरी file मिल जाएगी, तो यहां पर this से लिखे, file.txt मुझे पूरा content मिलना चाहिए, और आप लोग देखो, वो मुझे मिल भी गया है, तो अगर मैं इसकी source को भी देखूं, तो यहां पर देखो, new file size function है, तीन मुख्य function है, जो कि हमने देखे हैं, वो किस तरह काम करते है, fopen की return value क्या होती है, अगर resource available है, तो वो resource return कर देता है, लेकिन अगर available नहीं है, तो false return करता है, fread की अगर मैं बात करूं, तो यह क्या return करता है, यह content return करता है, जो भी आपने resource यह, उसके corresponding और file size आप करता है, तो I hope कि यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, अब अगर मैं आप लोगों को लेकर चलो PHP manual पे, तो इन्होंने बात करी थी modes की, तो मैं अभी आप लोगों को यहाँ पर read, write और उसी के साथ साथ append mode के बारे में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर क्या है कि R plus भी ए अब यहाँ पर देखो क्या है, W plus और W में difference देखो, W में है open for writing only, place the file pointer at the beginning of the file, यानि कि अगर जो file है वो already exist करती है, तो शुरू से लिखना वो चालू करतेगा उस file में, if the file does not exist, attempt to create, यह create करने की कोशिश करेगा, W plus में क्या होगा, open करेगा reading and writing, ठीक है, writing भी आगया, reading भी चीज़ों के लिए करेगा, place the file pointer at the beginning of the file, ठीक है, and truncate the file to zero length, यह बात तो, यह बात की तरह ही है, जानि कि write में जो मिल रहा था हूँ, मुझे, W plus में मिल रहा है, लेकिन आगे बात को देखते है, if the file does not exist, attempt to create it, if the file does not exist, attempt to create it, तो यहाँ पर इतना part जो है, मैंने देखा, क to be honest, इसको रटेने की कोई जरूरत ही नहीं है, यहाँ पर सिर्फ writing only, यह बर reading भी आ गया, similarly R plus में, reading और writing दोनो, W plus में, reading और writing दोनो, ठीक है, तो I hope कि यह चीज़ क्लियर हो गई होगी आप लोगों को, और उसी के साथ साथ आप लोगों को, जो append mode है, और नीचे X mode भी है, X C mode भी है, उसको भी देखना आप लोग, लेकिन primarily हम लोग use करने वाले read, write and append, तो हम लोग इन तीन mode के साथ काम करेंगे, और उसके बाद आप लोग जो है, मैं चाहूँगा, कि नीचे, देखो हमने read के बारे में बात की, write के बारे में बात की, append के बारे में मतलब, file के end में जो भी चीज़ है, ठीक है, तो ये तीन तो हम लोग देख लेंगे, मैं चाहता हूँ कि जो नीचे वाले modes है, इनके बारे में आप comment में लिखो, अगर आप लोग नीचे comment में लिखो, इनके बारे में, तो क्या होगा कि हम सब एक दूसरे से सीखेंगे, और बहुत ही short लिख तो X के बारे में, X+, C, C+, E के बारे में, अब मैंने याँ पर X और C use किया है, E भी use किया है, लेकिन जितना ज़्यादा RW और E use होता है, उतना ज़्यादा ये use नहीं होते है, ठीक है, तो ये बात मैं आप लोग को बता देता हूँ, तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा, कि क इस तरह से अलग-अलग mode पे file को use किया जाता है, read करने के लिए, write करने के लिए, इसे सब चीज़े करने के लिए, अब एक बात यहाँ पर बताता हूँ मैं, जब आप जाते हो, fridge में से खाना खाने के लिए, fridge खोलते हो, खाना निकालते हो, क्या fridge बंद करते हो, नहीं करते ह सब बंद करते है, और कोई है तो मुझे बताओ, मैं खबर लेता हूँ तो आप लोग घर का fridge बंद करते हो, उसी तरह यह फाइल जो है, वो भी आपके घर के fridge की तरह ही है, तो अगर आप अपने घर के fridge को खोल रहे हो, तो उसको बंद भी करना पड़ेगा, तो एक फाइल जब खुल जाती है तो resources जो है वो ले रही होती है आपके server में तो आप चाहोगे कि वो resources free up करके आप उस file को close कर दो तो हम क्या करेंगे f close function का इस्तिमाल करेंगे और f close क्या करता है लेता है file point है ठीक है तो आप लोगों को शायद यहाँ पर difference नज़र ना f close लिखने का लेकिन यह difference बहुत जादा हो जाता जब आपकी website पर users होंगे traffic होगा और आपका जो server है वो CPU और RAM के लिए हाथ जोड़कर भीक मांग रहा होगा तब आपको पता चलेगा इसकी value तो resources अगर आप लोग चाहते हो आपकी optimal use हो तो file जैसे जैसे खोलते हो वहीं के वहीं जैसे काम खतम हो जाए उसको close कर दो जैसे कि मेरा काम यहीं खतम हो गया क्योंकि content के अंदर तो मेरा content आ गया तो मैं इसको close कर दोगा तो देखो यहां तो कुछ फर्क नहीं मुझे पता पचलेगा लेकिन जब मेरे website पर ब्लॉग पर यहां जो भी तो पहले के पहले ही इस तरह की optimization को मद्दी नजार रखते हुए coding करो I hope कि यह video helpful रहा होगा file के बाले में पता चला होगा आप लोगों को app close क्या करता है आपको पता चला होगा और यह जो हमारे पास flow है पूरा file को read write करने का PHP में यह clear हो गया होगा source code में description में link दे दूँगा आप लोगों को बिल्कुल पिटेंशन मत लेना आप लोग तो यहां पर अगर आप लोगों यह playlist access नहीं करी है तो आप लोग इस playlist को access जरूर कर लेना क्योंकि यही वो जगा है जहां पर मैंने आप लोगों को सारी के सारी वीडियो जहां वो दे दो जबकि मैंने already रखा होता है तो इसलिए मैं हर वीडियो के end में यह बोलना पसंद करता हूं कि आप लोग playlist access करें description में से link लेले मैंने दे रखा है link वरना चैनल खोलके भी आपको playlist तो मिली जानी है तो यहां पर आप चैनल खोलके playlist मेरी जितनी भी यह सिर्फ झाल हूं